Hey guys, welcome back to a new video. इस वाली वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप लोग OBS Studio को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड करने के बाद आप लोगों ने परफेक्टली कैसे इंस्टॉल करना है। अगर आप लोग मेरी वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तो आप लोगों को इस सारे प्रोसेस में कोई भी एरर नहीं आने वाला, because OBS Studio को डाउनलोड करने के बाद कुछ लोगों के पास ये ओपन नहीं हो रहा होता। अगर ओपन भी हो जाता है तो आप लोगों के पास ब्लैक स्क्रीन आ रही होती है। बट इस वीडियो में मैं आप लोगों को सभी प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ। आप लोग कोई भी विंडोज यूज करते हो, Windows 7, 8, 10 या फिर 11, सभी विंडोज के लिए मैं आप लोगों को प्रोसेस बताने वाला हूं। सो गाइस, वीडियो को स्टार्ट से एंड तक लाजमी देखिएगा ताकि आप लोगों को इस तमाम प्रोसेस की अच्छी तरह से समझ आ सके। तो चलेंगे इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, इसके लिए सबसे पहले आप लोगों ने ये करना है कि जो भी आप लोगों के पीसी या फिर लैपटॉप में ब्राउजर इंस्टॉल होगा उसको आप लोग ओपन करेंगे एंड यहाँ पे सिंपली सर्च करेंगे OBS Studio. OBS Studio search करते ही फर्स्ट नंबर पे आप लोगों के पास इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.obsproject.com के नाम से मिल जाएगी। सिंपली से आप लोग इस वेबसाइट को ओपन कर लेंगे। मैं ट्राई करूंगा कि इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन या फिर पिन कमेंट में प्रोवाइड कर दूं। OBS Studio एक ओपन ब्रॉडकास्टर सॉफ्टवेयर है जिसको आप लोग फ्री में यूज कर सकते हैं। जैसे ही आप लोग इस पेज पे आएंगे, अगर आप लोग ऊपर की तरफ देखते हैं तो एक डाउनलोड वाला सेक्शन दिखाई देगा, जिस पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोग OBS Studio को विंडोज के लिए भी डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही अगर आप लोगों के पास कोई मैक ओएस या फिर लाइनक्स वाली डिवाइस है तो उसके लिए भी यहाँ पे आप लोग डाउनलोड कर पाओगे। गाइस, अगर आप लोग विंडोज के लिए डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे आप लोगों को एक लाइन लिखी हुई दिखाई देगी कि अब के टाइम में जितने भी लेटेस्ट वर्जन आ रहे हैं OBS Studio के, वो जस्ट विंडोज 10 और विंडोज 11 को ही सपोर्ट करते हैं। सो गाइस, अगर आप लोग इसको विंडोज 7 के लिए इंस्टॉल करना चाहते हो तो इसके लिए मैं आप लोगों को दो वर्जन रिकमेंड कर दूंगा, आप लोगों ने उन्हीं को डाउनलोड करना होगा। OBS Studio का वर्जन 18.0.1 और दूसरा OBS Studio का वर्जन 27.2.4। ये दो वर्जन हैं जिनको आप लोग विंडोज 7 पे यूज कर सकते हो। अब के टाइम में जितनी भी लेटेस्ट अपडेट आ रही हैं OBS Studio में, वो जस्ट विंडोज 10 एंड विंडोज 11 पे चलती हैं। उसके अलावा भी कुछ स्टेप्स हैं जिनको आप लोगों ने डिफरेंटली परफॉर्म करना होता है, जो वीडियो में मैं अभी आप लोगों को नेक्स्ट बताने वाला हूं। इस पेज पे आने के बाद सिंपली से आप लोग डाउनलोड इंस्टॉलर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे OBS Studio की जो एग्जी फाइल होगी वो यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। आप लोगों ने यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है एंड इस फाइल को कंप्लीटली डाउनलोड होने देना है। जैसे ये फाइल डाउनलोड होगी सिंपली से आप लोग ड्रॉप अप पे क्लिक करेंगे and then show in folder पे क्लिक करके हम लोग वो लोकेशन ओपन कर लेंगे जहां पे ये फाइल डाउनलोड हुई होगी। इस फाइल को डाउनलोड करने के बाद अभी आप लोगों ने इसको इंस्टॉल नहीं करना, बल्कि इससे पहले आप लोगों को दो और फाइल्स होती हैं जिनको इंस्टॉल करना पड़ता है। अगर आप लोग उनको इंस्टॉल नहीं करते तो आप लोगों के पास OBS Studio में डेफिनेटली काफी सारे एरर्स आ जाते हैं। सो इसके लिए सिंपली से आप लोग ये करोगे कि पिन कमेंट में आप लोगों को एक लिंक मिल जाएगा। सिंपली से आप लोग इस लिंक को कॉपी करेंगे एंड आप लोग अपने ब्राउजर को ओपन करने के बाद इसमें हम लोग एक न्यू टैब को ओपन करेंगे। यहाँ पे इस लिंक को पेस्ट करने के बाद सिंपली से ओपन कर लेंगे। बेसिकली इस वाले पेज से आप लोगों ने विजुअल सी प्लस प्लस की जो फाइल्स होती हैं रन टाइम वाली, उनको डाउनलोड करना होगा, बिकॉज कुछ पीसी में ये फाइल्स जो होती हैं वो मिसिंग होती हैं, जिनकी वजह से OBS Studio या तो ओपन नहीं होता, अगर ओपन हो जाता है तो उसमें ब्लैक स्क्रीन आ रही होती है। सो इस वाले पेज पे आप लोगों के पास रन टाइम कंपोनेंट्स वाली जो फाइल होती हैं वो 32bit एंड 64bit दोनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए मिल जाएंगी। आप लोगों ने वन बाय वन करके इन पे क्लिक करना है तो ये दोनों फाइल्स नीचे की तरफ डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगी। यहाँ पे गाइस आप लोगों ने एक और चीज भी रिमेंबर करनी है कि अगर आप लोग विंडोज 7 या विंडोज 8.1 यूज कर रहे हो तो आप लोगों ने अपनी विंडोज को लाजमी से अपडेट कर लेना है, इससे आप लोगों को OBS Studio में कोई भी एरर नहीं आएगा। सो यहाँ पे हमारे पास विजुअल सी प्लस प्लस की दोनों फाइल्स डाउनलोड हो चुकी हैं। उसके बाद सिंपली से हम लोग ड्रॉप अप पे क्लिक करेंगे and then show in folder पे क्लिक करके सिंपली से डाउनलोड वाले सेक्शन में आ जाएंगे। अभी आप लोगों ने यह करना होगा कि इन दोनों फाइल्स को आप लोग वन बाय वन करके इंस्टॉल कर लेंगे। सिंपली से आप लोग इन पे डबल क्लिक करेंगे, यहां से ये जो परमिशन होगी इसको हम लोग चेक करेंगे। एग्री पे क्लिक करने के बाद इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद सेम इसी तरह से आप लोग दूसरी फाइल को भी ओपन करेंगे। इसकी जो लाइसेंस एग्रीमेंट की टर्म्स होती हैं उनको रीड करने के बाद यहां से हम लोग इसको चेक मार्क करेंगे और उसके बाद इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे ये दोनों फाइल्स इंस्टॉल हो चुकी हैं। इंस्टॉल होने के बाद आप लोगों ने अपनी पीसी को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। पीसी रिस्टार्ट करने के बाद अभी आप लोग सिंपली से डाउनलोड वाले सेक्शन में आएंगे एंड यहाँ पे ये जो OBS Studio वाली एक्सी फाइल है इस पे आप लोग राइट क्लिक करेंगे एंड यहाँ से रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके सिंपली हम लोग इस फाइल को ओपन कर लेंगे। जैसे ही आप लोग OBS Studio की इंस्टॉलर फाइल को ओपन करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोगों को देखने में मिलेगा। यहाँ पे आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, इसकी लाइसेंस एग्रीमेंट की जो भी टर्म्स आती हैं इनको रीड करने के बाद आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। बाय डिफॉल्ट ये आप लोगों की लोकल ड्राइव सी में प्रोग्राम फाइल्स में इंस्टॉल होगा, लेकिन अगर आप लोग लोकेशन को चेंज करना चाहते हो तो ब्राउज पे क्लिक करके आप लोग लोकेशन को चेंज भी कर सकते हो, लेकिन मैं आप लोगों को रेकमेंड करूंगा कि आप लोग इसको लोकल ड्राइव सी में ही इंस्टॉल करो। उसके बाद इंस्टॉल पे क्लिक करते ही OBS Studio यहाँ पे इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। गाइस जब तक ये इंस्टॉल होता है, जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक कर देना, और आप लोगों में से जितने भी लोग चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। सो, यहाँ पे हमारे पास OBS Studio install हो चुका है। इंस्टॉल होने के बाद होम स्क्रीन पे आप लोगों के पास इसका एक शॉर्टकट भी मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे आप लोग फिनिश पे क्लिक करेंगे तो OBS Studio यहाँ पे हमारे पास लॉन्च हो जाएगा। लॉन्च होते ही कुछ यूजर गाइड आप लोगों को मिल जाती है कि आप लोगों ने इसको कैसे यूज करना है। सो यहाँ से आप लोग जैसे इसके मेन इंटरफेस पे आएंगे तो कुछ लोग ये समझ रहे होते हैं कि इसमें ब्लैक स्क्रीन आ चुकी है, लेकिन गाइस ये कोई भी ब्लैक स्क्रीन नहीं है। बेसिकली जब भी आप लोग इसको इंस्टॉल करते हो तो इसमें बाय डिफॉल्ट कोई भी सोर्स ऐड नहीं होता। बाय डिफॉल्ट इसमें एक सीन ऐड होता है। सोर्स को ऐड करने के लिए सिंपली से आप लोग प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले कैप्चर वाला। इस पर क्लिक करने के बाद डिस्प्ले कैप्चर को आप लोग कुछ भी रीनेम कर सकते हो। ओके पे क्लिक करेंगे। यहाँ से अगर आप लोगों के पीसी के साथ एक से ज्यादा मॉनिटर अटैच हो तो उनको आप लोग चूज करेंगे। उसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो डिस्प्ले होगा वो यहाँ पे कैप्चर होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप लोग स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक करते हैं तो हमारी जो वीडियो होगी वो यहाँ पे रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगी। स्टॉप रिकॉर्डिंग पे क्लिक करते ही हमारी जो रिकॉर्डिंग वाली फाइल होगी वो डॉट एम के we forward में हमारे पास यहाँ पे सेव हो जाएगी। नीचे यहाँ पे आप लोगों के पास लोकेशन आ रही होगी, जैसे कि यहाँ पे लोकेशन है सी यूजर्स वाला फोल्डर है, उसमें एक टी एम टी टी वाला फोल्डर है। सो सिंपली से यहाँ पे हम लोग दिस पीसी में जाएंगे, यहाँ से लोकल ड्राइव सी को ओपन करेंगे। इसमें एक यूजर्स वाला फोल्डर होगा, इसको ओपन करेंगे। आप लोगों ने अपने पीसी का जो भी नेम रखा होगा वो यहाँ पे शो होगा, जैसे कि मैंने रखा हुआ है टी MTT। इसको हम लोग ओपन करेंगे। इसमें आप लोगों के पास एक वीडियोस वाला सेक्शन मिल जाएगा, जिसको ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों के पास MKV format में OBS Studio की रिकॉर्डिंग वाली फाइल मिल जाएगी। इसको अगर यहाँ पे मैं प्ले करता हूँ तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को भी देख सकते हो। सो गाइस, इस तरह से आप लोग इस प्रोसेस को फॉलो करते हुए OBS Studio को परफेक्टली डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हो और इस तरह से आप लोग अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर पाओगे। फिर भी अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के हर कमेंट का टाइमली आंसर कर सकूं। गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप लोग चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। मिलते हैं फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।